नादान हैं वे लोग जो माँ बाप का अपमान करते हैं। माँ बाप तो वो रत्न हैं जिन्हें भगवान भी प्रणाम करते हैं। राधे राधे। sharmaji Ki Kahani चैनल पर आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। बेटा, पाप और पुण्य इन दोनों की परिभाषा जो है व्यक्ति को पता होनी चाहिए कि कौन सा कर्म हम करें उससे पुण्य होगा और किस कर्म से पाप। तो आइए मैं आपको कहानी के माध्यम से बताती हूँ। एक बार एक संत के दो शिष्य उनसे मिलने जा रहे थे। पूरे दिन का सफर था और चलते चलते रास्ते में उन्हें एक नदी पड़ी। उन दोनों ने देखा कि उस नदी में एक स्त्री डूब रही थी। शिष्य के लिए स्त्री का स्पर्श वर्जित माना जाता है क्योंकि वो बाल ब्रह्मचारी थे, इसलिए उसको छू नहीं सकते थे। अब ऐसी दशा में क्या करें? उन दोनों शिष्यों में से एक ने कहा कि हमें धर्म की मर्यादा का पालन करना चाहिए। स्त्री डूब रही है तो डूबे, हमें क्या लेना देना। लेकिन दूसरा शिष्य बड़ा ही दयालु था। उसने कहा, हमारे रहते कोई इस तरह मरे ये तो मैं सहन नहीं कर सकता। इतना कहकर वह तुरंत पानी में कूद पड़ा और डूबती हुई स्त्री को पकड़ लिया और कंधे का सहारा देकर उसे किनारे पर ले आया। उसके प्राण बच गए। लेकिन दूसरे शिष्य ने इसने जो काम किया था उसकी बड़ी निंदा की। रास्ते भर वह कहता रहा कि मैं जाकर गुरुजी से तुम्हारी शिकायत करूंगा कि आज इसने मर्यादा का उल्लंघन किया है, इसने स्त्री का स्पर्श किया है, ये तो बहुत बड़ा पाप है। दोनों संत के सामने पहुंच गए तो दूसरे शिष्य ने एक सांस में ही सारी बातें कह सुनाई कि गुरुवर, मैंने इसको बहुत रोका, बहुत मना किया, पर यह माना ही नहीं। एक स्त्री डूब रही थी तो उसे कंधे पर उठाकर ये बाहर ले आया। इसने बड़ा भयंकर पाप किया है। संत ने उसकी बात बड़े ध्यान से सुनी। फिर पूछा, इस शिष्य को उस स्त्री को कंधे पर बाहर लाने में कितना समय लगा होगा? तो उसने कहा, कम से कम पंद्रह मिनट। अच्छा, तो संत ने फिर पूछा, इस घटना के बाद यहाँ आने में तुम लोगों को कितना समय लगा? तो शिष्य ने हिसाब लगाकर बताया कि यही कोई छह घंटे। तो संत ने कहा कि भले आदमी, इस बेचारे ने तो उस स्त्री की प्राण रक्षा करने के लिए उसे सिर्फ पंद्रह मिनट ही अपने कंधे पर रखा, लेकिन तुम तो छह घंटे से अपने मन में उसे बिठाए हुए हो, वह भी इसलिए कि मुझसे इसकी शिकायत कर सको। तो बोलो, दोनों में बड़ा पापी कौन है? अब बेचारा शिष्य निरुत्तर हो गया। वह समझ गया कि पाप सिर्फ शरीर से ही नहीं, मन से भी होता है। अब देखो पाप और पुण्य क्या है। जिस कार्य से किसी दूसरे व्यक्ति का दिल दुखे वो तो है पाप, और जिस कार्य से किसी के चेहरे पर मुस्कान आए वो है पुण्य। हम मान लो घंटों पूजा पाठ करते हैं, उपवास करते हैं, व्रत करते हैं, ये नहीं। अगर हम 24 घंटे में दूसरों के प्रति अच्छा व्यवहार करते हैं, चाहे वो 5-7 मिनट का ही क्यों ना हो, तो वो उच्चतम भाव रहेगा, वो कार्य हमारा पुण्य कहलाएगा। पूजा पाठ एक अलग चीज है और मानव की सेवा करना एक अलग चीज है। तो जितना हो सके हमें दूसरे व्यक्तियों की भलाई करनी चाहिए, परोपकार करना चाहिए, सहायता करना चाहिए, दूसरों के चेहरे पर मुस्कान लाने की कोशिश करनी चाहिए। ये ही सबसे बड़ा पुण्य है, क्योंकि नर की सेवा करना ही नारायण की सेवा है। पाप और पुण्य हमारे जीवन के कर्मों का वो पौधा है जिसके एक एक बीज का हिसाब हमें देना ही पड़ता है। तो बेटा कैसी लगी वीडियो? अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों और अपने परिवार वालों के साथ शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही मोटिवेशनल कहानी की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।